नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे होजरी वाला जो फैब्रिक आता है वो डेढ़ मीटर आता है और उसमें से कटिंग कैसे की जाए। यहाँ पे पूरे पीस की मैं डेढ़ मीटर में से कटिंग आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे आप ये देखिए, ये हमने पूरा का पूरा लोअर कटिंग किया हुआ है, फ्रंट बैक है यहाँ पे, और ये हमारी शर्ट होगी जिसमें नीचे की साइड बैक साइड बिछी हुई है, ऊपर फ्रंट है और ये बाजू है। तो पूरे के पूरा पीस हम कैसे कटिंग करते हैं, होजरी वाले कपड़े में से कैसे कौन सा पार्ट कहाँ से निकाला जाता है, एक एक पॉइंट पे मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो आइए सीखते हैं फटाफट से किस तरीके से कटिंग की जाएगी। आजकल देखा होगा आपके पास इस तरीके के कपड़े ज़रूर आते हैं जिनमें हम कौन से नंबर की सुई चलाते हैं, कैसे स्टिचिंग करते हैं और कैसे कटिंग करते हैं। तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं आपको कटिंग के बारे में। देखिए, बात करें फैब्रिक की तो इस फैब्रिक का अर्ज बहुत ज़्यादा होता है। यहाँ पे आप देखोगे इस तरीके का अर्ज होता है, ये पूरा हमारा अर्ज है। क्योंकि इसमें काफ़ी कमेंट आते हैं कि भैया हमें बताया जाए, सर हमें बताया जाए कि किस तरीके से हम कटिंग करें। देखिए यहाँ पे अर्ज की बात करें तो यहाँ पे देखिए साठ इंच से भी ज़्यादा अर्ज है, तकरीबन तकरीबन हमारा पैंसठ इंच का यहाँ पे अर्ज है। ये पाँच इंच ये हो जाता है और फिर पूरा का पूरा इंची टेप यहाँ पे आप देखोगे इस तरीके से होता है ऐसे, तो पूरा इंची टेप यहाँ पे पड़ा हुआ है। तो कहने का मतलब है पैंसठ इंच का अर्ज होता है और कटिंग करते हुए हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि किस तरीके से इस कपड़े में से कटिंग की जाएगी। तो आज मैं आपको बताऊंगा जो तोल वाले फैब्रिक आते हैं या ये इस तरीके के फैब्रिक आते हैं जैसे सैनिल टाइप होते हैं या होजरी वाले कपड़े आते हैं, इनमें से कैसे कटिंग की जाती है। तो इसके लिए सबसे पहले मैं बता देता हूँ, कपड़ा ये है हमारे पास डेढ़ मीटर, कुल डेढ़ मीटर कपड़ा आता है, लेकिन इसका अर्ज जो है अर्ज बहुत ज़्यादा आता है। तो पूरी कपड़े की जानकारी होनी बहुत ज़रूरी है, तभी हम आगे कटिंग कर पाएंगे। कहाँ से कौन सा पार्ट कटिंग होता है और कहाँ से एक बाजू निकलती है, किस तरीके से एक एक पॉइंट पे यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे कटिंग करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम थोड़ा सा एक नाप भी जान लेते हैं, नाप जानना ज़रूरी है। यहाँ पे जो लेंथ रखनी है हमने 34 तैयार रखनी है, छाती का नाप हमारा 35 है और यहाँ पे तीन इंच की लूजिंग कोई भी नहीं दी जाती होजरी के कपड़े में, एक इंच की लूजिंग काफ़ी रहती है। वेस्ट हमारी 32 है, एक इंच प्लस करेंगे 33 होगा। हिप हमारी 41 है, एक इंच प्लस करेंगे तो 42 हो जाएगा। और यहाँ पे 18 इंच बाजू होगी, आगे की गोलाई 13 होगी। कॉलर गला बनाएंगे, जो नेक लाइन होगी हमारी कॉलर वाली होगी। जो हमारा नीचे का लोअर होगा उसकी होगी 37 लेंथ होगी और मोरी होगी यहाँ पे साढ़े सोलह इंच। इस नाप के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे आपको कटिंग बताएंगे। दोस्तों थोड़ा सा मैं यहाँ पे नॉलेज दे देता हूँ कौन सा पार्ट हमारा कहाँ से निकलता है। देखिए यहाँ पे जैसे ये हमारा ओपन साइड है, ये वाली ओपन साइड है, तो यहाँ से हमारा फ्रंट और बैक आएगा।
ये दोनों पीस हमारे फ्रंट और बैक आ जाएंगे, एक फ्रंट आएगा एक बैक आएगा। इसके बाद जो ये वाला फैब्रिक बचता है इसमें से हमारी बाजू आएगी। यहाँ पे डबल करेंगे, एक बाजू यहाँ से यहाँ तक आ जाएगी, दूसरी बाजू हमारी यहाँ से यहाँ तक आ जाएगी। इसके बाद हमारा यहाँ पे ये कपड़ा बचता है, ये बचता है पैंट के लिए। तो पैंट में कई बार क्या होता है, जब हम कटिंग करते हैं एक पार्ट हमें कुछ इस तरीके से काटना होता है, ऐसे जैसे क्रॉस कटेगा यहाँ पे आसान आ जाएगा। ये वाली जो चीज़ होगी दूसरी हमें यहाँ पे लेनी होगी और फिर इधर से मोरी लेनी होगी, तो आपका पूरा का पूरा पीस यहाँ पे निकल आता है। तो अब ये तो हो जाता है तरीका कैसे कटिंग करते हैं। अब मैं आपको यहाँ पे कटिंग करके भी दिखाता हूँ। देखिए ये पीस है हमारे पास, इसको हम इस तरीके से यहाँ पे बिछाएंगे ऐसे फ्रंट कटिंग करने के लिए। तो यहाँ पे फ्रंट कटिंग करने के लिए हमने इस तरीके से फोल्ड लगा लिया है और अब यहाँ पे हम लगाएंगे निशान। ये देखिए यहाँ पे हमें एक से सवा इंच का इस तरीके से निशान लगाना है। ज़्यादा मार्जिन आपने नहीं लेना होता इन वाले फैब्रिक में, जैसे हम चौड़ा फोल्ड लगाते हैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, अपने सिंगल फोल्ड यहाँ पे लगाना होता है। अब लेंथ हमारी थर्टी फोर है तो हम यहाँ पे थर्टी फोर एंड हाफ पे यहाँ पे निशान लगाएंगे। ये देखिए साढ़े चौंतीस पे निशान आ चुका है। अब यहाँ पे आर्मोल लेंगे साढ़े सात इंच, ये हमारा साढ़े सात इंच आर्मोल हाई नेक के अकॉर्डिंग बिल्कुल ओके आएगा। कमर का निशान लगाएंगे हम पंद्रह इंच पर और हिप का निशान लगाएंगे यहाँ पे साढ़े बाईस इंच पर। सभी निशानों को हम आगे तक इस तरीके से बढ़ा देते हैं। अब हम साइज के अकॉर्डिंग यहाँ पे निशान लगा लेंगे। जैसे ऊपर से हमने यहाँ पे जो तैयार रखना है छत्तीस इंच रखना है तो हम नौ इंच पे निशान लगाएंगे। कमर हमारी यहाँ पे थर्टी थ्री है तो ये होगी हमारी सवा आठ इंच और हिप हमारी इक्कीस इंच है तो हम यहाँ पे साढ़े दस इंच रखेंगे। सभी निशानों को एक दूसरे से यहाँ पे जोड़ लेंगे। यहाँ पे सीधा निशान लगा देंगे तो ये निशान तो हो जाते हैं हमारे बिल्कुल सीधे। इसके बाद हम यहाँ पे शोल्डर पे आते हैं। शोल्डर फुल शोल्डर रखना है क्योंकि हाई नेक कुर्ती बनानी है, तो पौने आठ इंच हम यहाँ पे निशान लगाएंगे शोल्डर का। और यहाँ से एक निशान हमारा बिल्कुल सीधे आता है, दूसरा निशान हम अंदर की साइड यहाँ पे सवा इंच अंदर की साइड देंगे ऐसे, और यहाँ पे डालेंगे गोलाई। तो ये हमारी गोलाई होगी आर्मोल की। अब यहाँ पे पौने तीन इंच रखेंगे ब्रॉड लेंथ और यहाँ से कंधी डाउन करेंगे, एक इंच कंधी डाउन कर देंगे। तो ये देखिए परफेक्ट निशान लग चुके हैं हमारे। इन्हीं निशानों पे हमें कटिंग करनी है।
तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमने बैक साइड के लिए भी कपड़े को इस तरीके से बिछा लिया है और ऊपर यहाँ पे फ्रंट रख लिया है। ये हमारा फ्रंट रहेगा। तो मैंने यहाँ पे क्या किया है जी, इस साइड से जो हमारा फोल्ड था तो उसमें से हमने फ्रंट किया है कटिंग और आगे से हमने यहाँ पे बैक साइड के लिए भी बिछा लिया है क्योंकि हमारी लेंथ पूरी आ जाती है। अगर आपकी लेंथ पूरी नहीं आती तो हमें आगे से लेना होगा, अगर पूरी आ जाती है तो ये परफेक्ट आइडिया है और परफेक्ट तरीका है, क्योंकि इसके बाद आपके पास काफ़ी कपड़ा बचता है अगर आपका इतना बड़ा अर्ज वाला कपड़ा होता है। तो यहाँ पे हम इस तरीके से कटिंग करेंगे। आधा इंच मैं बैक साइड को यहाँ पे बढ़ा कटिंग करूँगा और यहाँ से हम इस तरीके से यहाँ पे गोलाई देते हुए कटिंग करेंगे। तो ये देखिए, ये, ये देखिए यहाँ पे आर्मोल हमने कटिंग कर दिए हैं और इसके बाद हम यहाँ पे कटिंग कर लेंगे। तो ये हमारी फ्रंट और बैक की कंप्लीट यहाँ पे कटिंग हो चुकी है। इसके बाद मैं यहाँ पे आपको साथ ही बता देता हूँ जो हमारे पास यहाँ पे कपड़ा बचा है, ये वाला फैब्रिक जो बचा है, इसमें से हमें सबसे पहले पैंट कटिंग करनी है। तो यहाँ पे पैंट आप कैसे कटिंग करोगे, सबसे पहले ये चीज़ जो है ये बिल्कुल सीधी कर लें। यहाँ पे ये तो हम अलग कर देते हैं। बाजू अभी आपने नहीं कटिंग करनी है क्योंकि बाजू की लेंथ आप एक इंच कम ज़्यादा रख दोगे तो चलेगी और पैंट वगैरह की लेंथ आप कम ज़्यादा नहीं कर सकते। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ इस तरीके से पहले। अब हमें यहाँ पे ये इस तरीके से डबल करना है कपड़ा ऐसे, ये हमने डबल कर लिया है और यहाँ पे इस तरीके से इसको अच्छे से सेट कर लेते हैं पूरे पीस को। कपड़े को इस तरीके से हमने अच्छे से सेट कर लिया है। तो यहाँ पे लगाएंगे हम सीधा निशान इस तरीके से और यहाँ से हमें लेंथ रखनी है। ऊपर की साइड हम एक इंच निकाल देते हैं और फिर लेंथ रखते हैं। जितनी भी आपकी लेंथ है, जैसे हमारी 37 है तो 37 पे निशान लगाएंगे और यहाँ पे डेढ़ इंच का एक्स्ट्रा निशान लगाएंगे। अब इस निशान को यहाँ पे आगे इस तरीके से बढ़ा लेंगे। फ्रंट पैंट के फ्रंट काटने के लिए ये तो हमारी मोरी हो जाती है और इसके बाद हमने आसन का निशान लगाना है। तो इन कपड़ों में थोड़ा आप यहाँ पे लूज ही आसन रखें तो साढ़े ग्यारह इंच तक मैं यहाँ पे आसन का निशान लगाऊंगा इस तरीके से। और इसके बाद जो हमारा साइज यहाँ पे निकल करके आएगा, जैसे हिप है हमारी यहाँ पे 42 इंच, तो 42 का हमारा चौथा भाग हो जाता है साढ़े दस इंच।
इसके बाद यहाँ पे आपने जो लूजिंग है वो ज़्यादा नहीं देनी है, आधा इंच की लूजिंग भी आपकी यहाँ पे परफेक्ट रहेगी, कोई दिक्कत नहीं है, आधा से पौना इंच। और दो इंच का हम आगे की साइड निशान लगाएंगे, क्योंकि ये कपड़े जो हैं स्ट्रेचेबल होते हैं, इनमें आप ज़्यादा टेंशन ना लें। अगर लूजिंग ना भी दें तब भी आपका यहाँ पे चलेगा। इस तरीके से हमने यहाँ पे ये निशान लगा लिए हैं। फिर से हम नीचे मोरी वाले पार्ट पे जाएंगे और यहाँ से आपने जितनी मोरी रखनी है, जैसे सोलह इंच रखनी है या पंद्रह इंच रखनी है, उस हिसाब से आप निशान लगा लें। मैं यहाँ पे आठ इंच का निशान लगाऊंगा। अब हम इन निशानों को भी आपस में इस तरीके से जोड़ लेते हैं ऐसे। और दूसरी साइड में आपने ज़्यादा शेप नहीं देनी है, बिल्कुल हल्की सी शेप देनी है, क्योंकि ये स्ट्रेचेबल कपड़े होते हैं तो इनमें हम हल्का सा ही यहाँ पे इस तरीके के शेप डालते हैं। अब हम इन्हीं निशानों के ऊपर यहाँ पे कटिंग करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे इस तरीके से फ्रंट अपना कटिंग कर लिया है। अब हमें देखना है बैक साइड हम कहाँ से लेंगे। तो देखिए बिल्कुल आसान सा तरीका बताऊंगा मैं, जो कि कम कपड़े में भी आप यहाँ पे खुला डुला पैंट निकाल सकते हो। हमने इस तरीके से यहाँ पे फैब्रिक को इस तरीके से बिछा लेना है घुमाते हुए, और यहाँ पे अच्छे से इसको पहले सेट करेंगे। और यहाँ आप देखोगे बहुत ही आसान तरीके से हम बैक वाला पार्ट भी यहाँ पे कटिंग कर पाएंगे। तो सबसे पहले तो इसको अच्छे से आपने इस तरीके से करते हुए बिछा लेना है। अब हमें यहाँ पे इस तरीके से फ्रंट को बिछाना है। तो ये देखिए जब हम फ्रंट इस तरीके से बिछाएंगे तो यहाँ पे पूरा का पूरा पीस हमारा अच्छे से सेट आ जाएगा। एक पल्ला बिछा लें, ज़रूरी नहीं आपने दोनों पल्ले बिछाने हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे बैक साइड के लिए इस तरीके से फ्रंट ऊपर की साइड बिछा लिया है, नीचे की साइड से हमारा बैक पार्ट आएगा। अब आपके सामने यहाँ पे ये कपड़ा है हमारे पास, ये देखिए इस तरीके से कपड़ा जिसमें से हमें बाजू कटिंग करनी है। और साइज़ की बात करें तो यहाँ पे 17 इंच हमारा ये कपड़ा होगा। आगे की साइड हम पट्टी लगा देंगे जो कि साइड से कपड़ा बचा हुआ है, और फर्स्ट क्लास तरीके से हमारी बाजू भी यहाँ पे आ जाएगी। तो पूरे डेढ़ मीटर में मैंने आपको पूरा पीस यहाँ पे कटिंग करके दिखाया है। अब फटाफट से काट लेते हैं हम पैंट यहाँ पे इस तरीके से, जैसे नॉर्मल मैं पैंट कटिंग करता हूँ वैसे ही हम यहाँ पे निशान लगाएंगे और कटिंग कर लेंगे। ये मैंने निशान लगा दिए हैं बैक वाले पार्ट के भी यहाँ पे इस तरीके से। और अब हम यहाँ पे कटिंग कर लेंगे इन्हीं निशानों के ऊपर।
तो ये देखिए दोस्तों, हमने बाजू भी यहाँ पे कटिंग कर ली है और डेढ़ मीटर कपड़े में से होजरी वाले फैब्रिक में से हमने आपको पैंट भी कटिंग करके दिखाई है और यहाँ पे ये पूरा पीस कटिंग करके दिया है, दिखाया है, जिसमें फ्रंट बैक बाजू पूरा ऊपर का टॉप होगा और यहाँ पे ये हमारा लोअर होगा। तो इस तरीके से आपके पास भी अगर होजरी वाला कपड़ा आता है कोई भी या फिर खुद स्टिच करते हैं अपने लिए, तो कटिंग का ये सबसे बेस्ट तरीका है जो मैंने आज आपको ये बताया है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।